Hello my dear students, आज मैं आपको जीओसी general organic chemistry का एक बहुत ही धांसू सा टॉपिक पढ़ाऊंगा जिसका नाम है electron displacement method. Electron displacement method, उसके अंदर आपको चार टॉपिक पढ़ने हैं। सबसे पहला है आपका inductive effect, दूसरा है आपका इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, तीसरा है आपका resonance इफेक्ट जिसको हम resonance के नाम से भी जानते हैं, और लास्ट है आपका हाइपर कॉन्जुगेशन। हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत इजीली समझा दूंगा, ध्यान सुनिएगा बेटा। और इसके प्रीवियस लेक्चर जैसे homolytic, heterolytic fission, types of organic reaction, सारी की सारी मैंने अपलोड कर रखी है, आइसोमर सब कुछ अपलोड कर रखा है, आप लोग जाके प्लेलिस्ट में चेक करिएगा बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर इंडक्टिव, इलेक्ट्रोमेरिक के भी अंदर सब कैटेगरीज है जो आपको इस लेक्चर के अंदर पढ़नी है, और ये 12th के रिस्पेक्ट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 12th के ऑर्गेनिक में जितने भी रीजनिंग क्वेश्चन होते हैं ना, उसमें से तीन रीजनिंग क्वेश्चन में से एक का रीजन इन चारों में से ही आता है। इलेक्ट्रोमेरिक ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंडक्टिव, resonance और हाइपर कॉन्जुगेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। क्लियर बेटा? तो इसके अंदर आपको पढ़ना क्या क्या है। inductive effect में दो पढ़ने हैं, एक पढ़ना है प्लस आई इफेक्ट, दूसरा minus I effect. Electromeric effect में आपका प्लस ई इफेक्ट, दूसरा माइनस ई इफेक्ट। resonance या resonance इफेक्ट के अंदर प्लस are और माइनस are effect, और हाइपर कॉन्जुगेशन को अकेला पढ़ना है, उसका दूसरा नाम है Nathan Baker effect, Nathan Baker effect. Clear बेटा? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला <coughs> इंडक्टिव, resonance, इन सबको पढ़ने के लिए ना आपको सबसे पहले दो टर्म्स की नॉलेज होनी चाहिए। एक टर्म है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, दूसरा है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। ठीक है, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और electron withdrawing group. Electron donating group को हम EDG group से जानते हैं, ठीक है, शॉर्ट में EDG, और इसको EWG, electron withdrawing को, ठीक है ना। <coughs> इलेक्ट्रॉन डोनेट करना, कौन डोनेट करेगा? जिस पे ज्यादा होंगे। ज्यादा किस पे होंगे? जिस पे लोन पेयर होंगे। किस पे होंगे? Lone pair. तो जिस पे लोन पेयर होते हैं वो इलेक्ट्रॉन्स को जनरली डोनेट करता है, या फिर जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है वो डोनेट करता है बेटा, ठीक है। तो इसको डिफाइन आपको करना है इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप को, those group which has a tendency to donate electron pair called electron donating group. आपको स्टेटमेंट बिल्कुल नाम पता चल जाएगी, लेकिन इसके एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है? एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आपको एग्जांपल्स याद रखने हैं बेटा।
हाइड्रोजन CH3 मतलब alkyl, hydrogen alkyl group, ether का ग्रुप, ईथर, ईथर, ठीक है, और आपका क्लोरीन, ब्रोमीन, ये सारे के सारे क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग होते हैं, क्योंकि क्लोरीन पे भी 3 लोन पेयर होते हैं तो लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, ठीक है ना, ओके। और सेम here Br, Br भी क्या है, एक तरह का हैलोजन है, आउटर मोस्ट शेल में इसके 7 इलेक्ट्रॉन होते हैं और एक बॉन्ड बना रहा है, मतलब इसके बाद 6 अनपेड, 6 इलेक्ट्रॉन्स हैं, 6 के 3 लोन पेयर हो गए जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करेंगे। क्लियर बेटा, एग्जाम्पल्स याद रखिएगा। अब ये है आपका electron withdrawing group. Electron withdrawing group, those group which has a tendency to withdraw an electron pair, जो इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ कर लेता है, खींच लेता है अपनी साइड में, मतलब ये एक तरह का इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है तो ये इलेक्ट्रॉन रिच होगा तभी तो डोनेट कर रहा है, और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग डेफिशिएंट होगा इसलिए वो इलेक्ट्रॉन को विड्रॉ कर रहा है, ठीक है। Those group which has a tendency to donate, oh sorry withdraw an electron pair called electron withdrawing group. इसके एग्जांपल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनिएगा। सबसे पहला NO2, nitro groups, CN cyanide group, carboxylic group, aldehyde group, benzene के ग्रुप, बेंजीन, ठीक है बेटा, बेंजीन। ये सारे के सारे क्या होते हैं आपके, और भी है इसमें भी और है, इसलिए डाल दीजिए ETC, ठीक है, लेकिन इतना हमारे लिए काफी है, और इसमें भी काफी सारे और हैं, लेकिन इतना हमारे लिए काफी है, ETC डाल दीजिएगा, ठीक है। अब जब कराऊंगा ना तो आप उसको ध्यान से सुनिएगा बेटा, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, क्लियर है, <clears throat> इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, ध्यान सुनिएगा। चलिए इसको नोट कर लीजिएगा बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं अब आगे। अब हम पढ़ने जा रहे हैं बेटा <clears throat> inductive effect. Inductive effect को किस तरीके से समझेंगे, ध्यान सुनिएगा, बहुत ईजी है, ठीक है। चलिए मैं क्या कह रहा हूं बेटा कि मेरे पास ना CH3 CH2 CH2 एक A group लगा हुआ है, ठीक है, A CH3 CH2 CH2, इस वाले CH2 पे A group लगा है। अब इस A group को मैं दो तरीके से चेंज करूंगा, एक बार लूंगा इसको इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, एक बार लूंगा इसको इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। जब इसको डोनेटिंग ग्रुप लूंगा, ए को मैं डोनेटिंग ग्रुप लूंगा, तो अब मेरा आएगा प्लस आई इफेक्ट। क्या आएगा? Plus I effect. Donating के लिए प्लस आई इफेक्ट और इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग के लिए माइनस आई इफेक्ट। सुनिएगा ध्यान से बेटा, ठीक है। ये इंडक्टिव और inductive effect ना एक तरह का बेटा परमानेंट इफेक्ट है, एक बार हो गया तो हो गया, एक बार हो गया तो हो गया, दोबारा ये वापस नहीं होगा, ठीक है। देखिए इफ, सुनिएगा ध्यान से, if A is electron donating group, मान लेते हैं ए को इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग मान लिया, ठीक है। और डोनेटिंग के एग्जांपल हमारे पास पता ही है, S था, Cl था, Br था, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको H लेके चलते हैं सपोज, तो ये हो गया मेरा CH3 CS2 CS2 and ये H हो गया, ठीक है। अब मैंने इसको सर्कल मान लिया, मतलब A को रिप्लेस करके H आया है, ठीक है। और C और H में किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है बेटा? C की ज्यादा होती है, तो कौन इलेक्ट्रॉन मूव करेगा अपने साइड में? कार्बन, ठीक है। तो कार्बन के इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव कर गए बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया आपका पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, यहाँ आ गया पार्शियल नेगेटिव चार्ज। क्लियर है बेटा? क्लियर। ये क्या है, कौन सा ग्रुप है? Electron donating group, electron donating group, ठीक है। जहां भी कंपाउंड पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप आ जाए वहां पे कौन सा आपका इफेक्ट आता है? Plus I effect. क्या आता है? Plus I effect. कौन सा बेटा? प्लस आई इफेक्ट, याद रखिएगा, plus I effect, plus I effect. Clear है? दूसरा, अगर सपोज मैं कह दूं कि if A is EWG, ठीक है, और मैं इसको ले लेता हूं कि CH3 CH2 CH2 NO2, ठीक है, NO2 electron withdrawing है, तो C और N में किसकी ज्यादा है? N की ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, तो इलेक्ट्रॉन ऐसे घूमेंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा पार्शियल नेगेटिव, यहाँ क्या आ जाएगा पार्शियल पॉजिटिव। अब यहाँ पे देखिए नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, नाइट्रोजन है और दो ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन जो है वो बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। नाइट्रोजन पूरे पीरियोडिक टेबल में थर्ड मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है और ऑक्सीजन सेकंड मोस्ट है, ठीक है। और यहाँ पे कितने ऑक्सीजन लगे हुए हैं? दो, दो ऑक्सीजन विद नाइट्रोजन, तो ये तो बहुत ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हो गया, तो ये इसके इलेक्ट्रॉन खींचेगा। अब इससे खींचेगा तो इसके भी खींच लेगा साथ में, इसके बगल वाले की, फिर क्या करेगा इसके बगल वाले की भी, तीन कार्बन तक ये इलेक्ट्रॉन को अपनी साइड में पोलराइज कर लेगा। पोलराइज, ये समझ रहे हैं ना, पोल्स निकल गए, नेगेटिव पोल और पॉजिटिव पोल, डाइपोल, पॉजिटिव और नेगेटिव पोल, पोल्स निकल गए हैं। क्लियर है बेटा? तो यहाँ पे किसी भी कंपाउंड से अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच होता है तो अपनी साइड में इलेक्ट्रॉन को पुल कर लेता है, कौन से? कोवेलेंट बॉन्ड के, ठीक है। तो वहां पे जनरेट हो जाता है आपका माइनस आई इफेक्ट। क्या होता है? माइनस आई इफेक्ट, ठीक है, माइनस आई इफेक्ट। क्लियर है बेटा? माइनस आई इफेक्ट याद रखिएगा। <clears throat> और माइनस आई इफेक्ट जहां पे आया, माइनस आई इफेक्ट जहां पे आया वो कंपाउंड एसिडिक हो जाता है। क्या हो जाता है? उसकी कंपाउंड की acidity बढ़ जाती है। जहां पे भी प्लस आई इफेक्ट आया उस वहां पे बेसिसिटी बढ़ जाती है। मतलब प्लस आई इफेक्ट बेसिसिटी को फेवर करता है और माइनस आई इफेक्ट हमेशा acidity को। याद रखिएगा बेटा, 12th के कॉन्सेप्ट में भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Electron donating, electron withdrawing group बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, जो एग्जाम्पल से आपको अच्छे तरीके से समझना है, और ये acidity और बेसिसिटी को अफेक्ट करता है, ठीक है। जहां भी माइनस आई इफेक्ट आया वो acidity को बढ़ाएगा, जहां प्लस आई इफेक्ट आया वो बेसिसिटी को बढ़ाएगा। क्लियर बेटा? इसको नोट कर लीजिएगा। इसकी स्टेटमेंट अब दिखाता हूं मैं, प्लस आई इफेक्ट और माइनस आई इफेक्ट की, इसको नोट कर लीजिएगा बेटा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए <clears throat> यहां पे देखेंगे आप तो, अच्छा इसकी स्टेटमेंट यहां पे लिख देता हूं मैं, तो नोट कर लीजिएगा बेटा, ठीक है। अब प्लस आई माइनस आई का यहां सपोज लिया मैंने plus I effect, plus I effect when, पहले इसको पढ़ लेते हैं, ठीक है, inductive effect को। inductive effect कैसा क्या है? When a covalent bond, when a covalent bond is formed between two atom, दो एटम के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड था ऑफ डिफरेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है, then sigma bond shift, जो सिग्मा बॉन्ड सिंगल बॉन्ड था वो किस साइड शिफ्ट हुआ? जिस साइड इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आती, towards the more electronegative atom and the result dipole is created. जैसे ही इलेक्ट्रॉन मूव करके जिस साइड गए, इलेक्ट्रॉन मूव करे उस साइड नेगेटिव आया, जिस साइड नहीं गए उस साइड पॉजिटिव आया, डाइपोल क्रिएट हो गया between two atom. Due to this dipole carbon chain becomes क्या? पोलराइज, चार्ज आ गया उस पर, ठीक है। Such polarization of bond called inductive effect. Clear है? और प्लस आई इफेक्ट कब होता है? जब इस पे क्या अटैच होता है बेटा? Electron donating group. कौन सा? <clears throat> Electron donating group, electron donating group. Statement आप लोग लिख लेंगे बेटा, याद रखिएगा इसके, ठीक है ना। और plus I effect is directly proportional to the EDG and this is directly proportional to the basicity. किसके? बेसिसिटी के, याद रखिएगा इसको। क्लियर है? दूसरा plus I effect, sorry minus है, माइनस आई इफेक्ट किस पर अटैच होगा बेटा? EWG, electron withdrawing group पे। क्लियर है? तो minus I effect is directly proportional to the EWG, electron withdrawing group, और ये किसको फेवर करेगा हमेशा? acidity को। किसको? acidity को। क्लियर है? तो ये आपका पूरा का पूरा inductive effect है। क्लियर है? दो तरीके के होंगे, प्लस आई कब होगा, माइनस आई कब होगा, आपको समझ आ गया। और ये दोनों इस पे ही होंगे, ठीक है ना। जब कार्बन की एटम से एक दूसरा ग्रुप लगा होगा ए, जिसको लिया था मैंने, और ए को मैं जब इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ले रहा हूँ, डोनेटिंग ग्रुप, तो आपका प्लस आई आ रहा है, और उसको जब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ले रहा हूँ तो माइनस आई इफेक्ट आ रहा है, ठीक है ना। और जैसे ही माइनस आई इफेक्ट का वो acidity को बढ़ाएगा, प्लस आई इफेक्ट का तो बेसिसिटी को बढ़ाएगा। क्लियर बेटा? तो ये inductive effect आपका क्लियर है। क्लियर है? ओके।